नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे NTPC Patratu north Karanpura power project की समीक्षा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 मई को राज्य की दो बड़ी ऊर्जा उत्पादन परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा करेंगे। इसमें रामगढ़ जिले के पतरातू में निर्माणाधीन राज्य सरकार और नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन का संयुक्त उद्यम पतरातू विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड और चतरा जिले में एनटीपीसी का निर्माणाधीन north Karanpura thermal power station शामिल है। प्रधानमंत्री दोनों योजनाओं की समीक्षा करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समीक्षा दोपहर तीन बजे आरंभ होगी। इस दौरान केंद्रीय ऊर्जा सचिव, राज्य सरकार के मुख्य सचिव समेत ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव और अन्य वरीय अधिकारी मौजूद रहेंगे। Jharkhand में 28 मई तक बारिश। Jharkhand में 28 मई तक बारिश के आसार हैं। इस दौरान मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की आशंका है। 24 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा भी चल सकती है। वहीं 25 मई को राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग और दक्षिणी पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ वज्रपात की आशंका है। 26 मई को पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा जिले तथा दक्षिणी पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं हल्के दर्ज की बारिश की संभावना है। वहीं 27 और 28 मई को राज्य में कहीं-कहीं पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश का पूर्वानुमान है। Jharkhand में पहली बार दिव्यांग बच्चों के लिए स्कूलों में शिक्षक होंगे नियुक्त। Jharkhand गठन के बाद पहली बार स्कूलों में दिव्यांग बच्चों के लिए अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति होगी। राज्य सरकार इसके लिए पद सृजित कर रही है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रस्ताव पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने रविवार को सहमति दे दी है। राज्य के सरकारी विद्यालयों में कुल चौंतीस सौ इक्कीस सहायक आचार्य पद पर सृजित किए जाएंगे। पंचायत चुनाव के लिए सत्तर प्रखंडों में मतदान आज। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तहत तीसरे चरण में राज्य के उन्नीस जिलों के सत्तर प्रखंडों की एक हज़ार सैंतालीस पंचायतों में मंगलवार को मतदान होगा। बता दें, कुल सत्तासी सौ चार सीटों के लिए सुबह सात बजे से शाम तीन बजे तक वोट पड़ेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग तथा पुलिस प्रशासन ने इस चरण के मतदान में भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। पर्याप्त संख्या में पुलिसकर्मी मतदान केंद्र पर तैनात किए गए हैं। सोमवार को देर शाम तक पोलिंग पार्टियां क्लस्टरों या मतदान केंद्रों तक पहुंच गई है। सीएम Hemant के लिए मंगलवार अहम दिन। सुप्रीम कोर्ट और Jharkhand हाई कोर्ट में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को खनन पट्टा आवंटन करने और उनके करीबियों के सेल कंपनी निवेश करने के मामले में मंगलवार को सुनवाई होगी। बता दें, राज्य सरकार ने ईडी की ओर से सीलबंद रिपोर्ट पेश किए जाने और याचिका की वैधता के खिलाफ एसएलपी दाखिल की है।
पूर्व में Jharkhand हाईकोर्ट ने दोनों मामलों की सुनवाई करते हुए ईडी को सीलबंद रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया था। सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी पर जल्द सुनवाई के लिए मेंशनिंग के दौरान सरकार का पक्ष रख रहे वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा था कि हाई कोर्ट का आदेश सही नहीं है। Jharkhand में घुसे बांग्लादेशी और रोहिंग्या। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand सरकार द्वारा घुसपैठियों के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हल्फनामों के आधार बना राज्य सरकार को घेरा है। बाबूलाल ने स्पष्ट कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जो हल्फनामा दाखिल किया गया है, उससे यह स्पष्ट प्रतीत होता है कि राज्य सरकार घुसपैठियों को बचाने की कोशिश ही नहीं, उन्हें संरक्षण भी दे रही है और बसा भी रही है। उन्होंने राज्य की मौजूदा स्थिति को खतरनाक बताते हुए कहा है कि आज राज्य के विभिन्न हिस्सों में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं, ऐसी स्थिति पहले कभी नहीं थी। स्कूली पाठ्यक्रम में पढ़ाई जाएगी शिबू सोरेन की जीवनी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने सरकारी स्कूलों में पाठ्यक्रमों में पूर्व मुख्यमंत्री सह वर्तमान सांसद शिबू सोरेन, Jharkhand राज्य आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले विनोद बिहारी महतो तथा निर्मल महतो की जीवनी शामिल करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने ये निर्देश विभागीय सचिव राजेश शर्मा को दिए हैं। मंत्री के अनुसार Jharkhand राज्य के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले इन व्यक्ति की जानकारी विद्यालयों में होनी चाहिए। सीएम Hemant ने रांची में बन रहे मॉडल स्कूल का किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रांची के जगन्नाथपुर स्थित निर्माणाधीन मॉडल स्कूल ठाकुर विश्वनाथ सहदेव उच्च विद्यालय का निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सरकारी विद्यालयों की अब अलग पहचान बनेगी। ये विद्यालय शिक्षा के उत्कृष्ट और बेहतरीन केंद्र होंगे। यहाँ बच्चों की गुणवत्ता युक्त पढ़ाई के साथ व्यक्तित्व विकास की सारी सुविधाएँ उपलब्ध होगी। इन विद्यालयों में आधारभूत संरचना को मजबूत बनाने के साथ पढ़ाई से संबंधित सभी आधुनिक सुविधाएँ होगी। इसी संकल्प के साथ सरकारी विद्यालयों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने का सरकार ने संकल्प लिया है। गुमला के नक्सल प्रभावित तीन प्रखंड में 114 बूथ अति संवेदनशील। Jharkhand पंचायत चुनाव के तीसरे चरण की वोटिंग मंगलवार को है। बता दें, इसी के तहत गुमला जिले के नक्सल प्रभावित तीन प्रखंड चैनपुर, डुमरी एवं जारी में वोटिंग है। इन तीनों प्रखंड में 114 बूथ अति संवेदनशील हैं, जहां चुनाव कराना चुनौती होगी। हालाँकि पुलिस एवं सुरक्षा बल शांतिपूर्ण मतदान कराने को लेकर तैयार हैं। गुमला डीसी सुशांत गौरव व एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिम ने शांतिपूर्ण चुनाव कराने के लिए विशेष रणनीति बनाई है। इसलिए इन तीनों प्रखंडों के लिए स्ट्रोंग रूम और मतगणना केंद्र चैनपुर में ही बनाया गया है, ताकि मतदान कर्मियों को किसी प्रकार की परेशानी न हो।
रांची डीसी ने कहा, मेरे खिलाफ दर्ज है क्रिमिनल केस। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्थर खदान लीज आवंटित करने के मामले में रांची उपायुक्त छवि रंजन की ओर से हाई कोर्ट में शपथ पत्र दाखिल कर दिया गया है। शपथ पत्र में उन्होंने स्वीकार किया है कि वर्ष 2015 में उन पर आपराधिक मामला दर्ज हुआ है, जिसकी एसीबी कोर्ट में सुनवाई लंबित है। उन्होंने एसीबी कोर्ट में अपने ऊपर लगे आरोपों को खारिज करने के लिए याचिका भी दाखिल की है। अदालत में इस मामले में अभी ट्रायल शुरू नहीं हुआ है। पूर्व में हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को रांची के अनगढ़ा में खनन लीज देने के मामले में सरकार को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया था। सरकार की ओर से रांची उपायुक्त छवि रंजन ने शपथ पत्र दाखिल किया था। लालू यादव के ठिकाने खंगालने के बाद सीबीआई ने रेल ड्राइवर को उठाया। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व रेल मंत्री, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के ठिकानों पर सीबीआई की ताबड़तोड़ छापेमारी के बाद अब रेल भर्ती घोटाला की जांच की आँच धीरे धीरे फैलती जा रही है। बता दें, रेलवे में नौकरी के बदले जमीन, घर, मकान, सोना, रुपए, पैसे आदि देने के मामले में केंद्र जांच एजेंसी सीबीआई इस मामले से संबंधित लोगों को एक एक कर गिरफ्तार कर रही है। इसी कड़ी में सोमवार को चक्रधरपुर रेल मंडल के राउरकेला में अजीत कुमार नामक एक ट्रेन ड्राइवर को सीबीआई ने गिरफ्तार किया है। फिलहाल गिरफ्तार लोको पायलट से राउरकेला में ही पूछताछ की जा रही है। मोदी सरकार ने मांगी आईएएस पूजा सिंघल की जांच रिपोर्ट। Jharkhand सरकार के खान विभाग के निलंबित सचिव आईएएस पूजा सिंघल पर ईडी की कार्रवाई के बाद समाचार पत्रों में प्रकाशित खबरों के आधार पर केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार से विस्तृत रिपोर्ट तलब की है। मनरेगा आयुक्त की ओर से रिपोर्ट तैयार भी कराई गई है। 24 पन्नों की रिपोर्ट में खूंटी और चतरा के उपायुक्त के तौर पर पूजा सिंघल के कार्यों और इस दौरान हुए घोटालों की विस्तृत रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। खान विभाग में पूजा सिंघल के कार्यकाल के दौरान आरोप अवश्य लगे हैं, लेकिन किसी घोटाले की बात सामने नहीं आई है और इस कारण राज्य सरकार भी ईडी की रिपोर्ट का इंतजार कर रही है। ईडी की जांच पूरी होने के बाद आगे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी। हेमंत सोरेन सरकार पर बरसे राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस सोमवार को उच्च एवं तकनीकी विभाग के पदाधिकारियों पर जमकर बरसे। बता दें, Jharkhand तकनीकी विश्वविद्यालय में नियमावली के निर्माण में देरी होने पर नाराजगी प्रकट करते हुए कहा कि इस विभाग काम सिर्फ फाइलों को इधर उधर करना नहीं है। उन्होंने विभाग के पदाधिकारियों को कार्यप्रणाली में सुधार करने तथा काम में गति लाने की नसीहत भी दी है। राज्यपाल ने कहा है कि उच्च शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक करते हुए कहा कि विभागों को विद्यार्थियों के हित में सदा सक्रिय रहना चाहिए। अधिकारी सिर्फ फाइलों के निष्पादन नहीं बल्कि परिणाम हासिल करने व कार्यान्वयन के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहे।
पूजा सिंघल मामले में निशिकांत दुबे का एक और ट्वीट। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर लगातार आक्रामक रहे भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने सोमवार ट्वीट किया है कि झारखंड का विभूति जो खनन पदाधिकारी हैं, वह साहेबगंज से पत्थर किलो के हिसाब से भेजते थे। उनके मोबाइल के अनुसार आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल से लेकर ऊपर के अपने आकाओं तक कभी 50 किलो, कभी 100 किलो तथा कभी 20 किलो पत्थर भेजने का जिक्र है। उन्होंने पूछा है कि यह किलो क्या है रे भाई, भगवान झारखंड को बचा लीजिए। राज्य के सभी कॉलेजों में रेड रिबन क्लब का गठन करें। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा है कि एचआईवी एड्स की रोकथाम के लिए राज्य के सभी कॉलेजों में रेड रिबन क्लब का गठन करने का निर्देश दिया है। उन्होंने रेड रिबन क्लब के माध्यम से एचआईवी की रोकथाम, रक्तदान व स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम चलाने की बात कही। वे सोमवार को Jharkhand state AIDS control society के कार्यों की समीक्षा कर रहे थे। जन आंदोलन के चलते रांची आने जाने वाली चार ट्रेनें प्रभावित। पूर्व मध्य रेलवे के दानापुर रेल मंडल स्थित बड़हिया रेलवे स्टेशन पर जन आंदोलन के कारण रांची आने जाने वाली चार ट्रेनें सोमवार को प्रभावित रही। इसमें हटिया पटना एक्सप्रेस को रद्द कर दिया गया। यह ट्रेन रात दस बजकर दस मिनट पर रवाना होनी थी। वहीं पटना हटिया एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग से मंगलवार को रांची आएगी। बता दें, यह ट्रेन पटना किऊल झाझा धनबाद के स्थान पर परिवर्तित मार्ग पटना गया गोमो राजाबेड़ा होकर आएगी। डीपीएस रांची में समर कैंप का आयोजन। डीपीएस रांची में सोमवार से समर कैंप शुरू हुआ है। इसका उद्देश्य कक्षा तीन से दसवीं तक के विद्यार्थियों को अपनी प्रतिभा व रचनात्मकता को उभारने के लिए एक मंच प्रदान करना है। कैंप में लगभग एक हज़ार से अधिक विद्यार्थियों ने भाग लिया। विद्यार्थियों को पेंटिंग, योग, नृत्य, संगीत, वाद्य यंत्र, प्रश्नोत्तरी, robotics, soft skills, photography, indoor और आउटडोर खेलों में कौशल विकसित करने का अवसर मिला। कैंप की शुरुआत योग सत्र के साथ हुई। झारखंड पंचायत चुनाव में महेंद्र सिंह धोनी कर रहे ड्यूटी। झारखंड में जारी पंचायत चुनाव से महेंद्र सिंह धोनी का नाम जुड़ने लगा है और इसकी चर्चा चारों ओर फैलने लगी है। बात दरअसल यह है कि रांची में चुनाव ड्यूटी में एक तैनात शख्स से लोग सिर्फ इसलिए इंप्रेस हैं क्योंकि उसकी शक्ल महेंद्र सिंह धोनी से मिलती जुलती है। यह शख्स है विवेक कुमार, जो सीसीएल में सहायक प्रबंधक के पद पर कार्यरत है। बता दें, विवेक कुमार को तीसरे चरण के चुनाव में लगाया गया है। पंचायत चुनाव में मतपत्र कोषांग में ड्यूटी लगी है।
जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही केंद्र सरकार, झामुमो। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने सोमवार को धरना दिया। धरना दे रहे झामुमो कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी किया। झामुमो जिला अध्यक्ष श्याम यादव ने बताया कि केंद्र सरकार की ओर से केंद्र की जांच एजेंसियां का दुरुपयोग किया जा रहा है। जिन राज्यों में भाजपा की सरकार नहीं है, वहां की सरकार को अस्थिर करने की साजिश लगातार केंद्र में बैठे भाजपा के लोग कर रहे हैं। लोहरदगा में पशु तस्करी का खुलासा। सरकार और जिला प्रशासन के लाख प्रयास के बावजूद लोहरदगा जिले में पशु तस्करों के हौसले बुलंद हैं। लोहरदगा जिले में पशु तस्कर गौवंश की तस्करी से बाज नहीं आ रहे हैं। पशु तस्कर गौवंश को क्रूरता पूर्वक ट्रक में ठूस ठूस कर ले जा रहे हैं, लेकिन पुलिस को जानकारी भी नहीं मिलती। बता दें, दिन दहाड़े पशु तस्करों के लिए 10 चक्कर वाहन में 27 गौवंशों को ठूस कर अमानवीय ढंग से ले जाया जा रहा था। वाहन जांच के दौरान गौ तस्करों की खुलासा हुआ है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.